Vivo Y78 Plus जो do din pehle launch hua 5G phone है। Fast refresh rate, curved AMOLED display, entry level 5G processor, super bin design, huge battery and many more. दोस्तों आज मैं vivo Y78 plus का unboxing और first impression बताने वाला हूं जो do din पहले ही लॉन्च हुआ है। और दोस्तों कल vivo की flagship series Vivo X90 India में लॉन्च होने वाली है। और दोस्तों मैंने Vivo X90, X90 Pro और X90 Pro Plus तीनों फोन्स के unboxing और डिटेल रिव्यू वीडियो अपलोड कर दिया। अगर अभी तक आपने नहीं देखे तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, जरूर से देख ले। मेरा नाम milan है और आप देख रहे हैं Techie Street. और जैसे कि आपको पता है लेटेस्ट टेक्नोलॉजी अपडेट सबसे पहले हमारी ही चैनल में देखने को मिलते हैं, तो ऐसे ही लेटेस्ट टेक्नोलॉजी अपडेट सबसे पहले देखने के लिए और अगला गिव देखने के लिए सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा के ऑल कर दीजिए और हमारी टेक टीम को ज्वाइन कर लीजिए ताकि आपको लेटेस्ट ऑसम टेक अपडेट की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके जैसे हम नया वीडियो अपलोड करते हैं। तो ये है vivo Y78 plus का व्हाइट कलर में बॉक्स। बॉक्स के ऊपर वाई प्रिंटेड मिल जाता है और साइड में फोन की ब्रांडिंग मिल जाती है। बॉक्स के प्लास्टिक को कट कर लेते हैं और बॉक्स के लीड को ओपन कर लेते हैं। फोन लाइट वेट है। बॉक्स में एक्सेसरीज देखें तो user manual, SIM ejected tool, transparent case, 44 watt का चार्जर जो टाइप ए के आउटपुट के साथ आता है और आखिरी में डेटा केबल मिल जाता है। फोन के प्लास्टिक रैप को रिमूव कर लेते हैं और बात करते हैं फोन की डिजाइन और बिल्ड की। फोन का फ्रंट देखे तो हाइपरबोलाइड स्क्रीन मिल जाती है, यानी स्क्रीन स्लाइटली कर्व्ड मिलती है। कर्व्ड स्क्रीन से फोन काफी प्रीमियम देखने को मिलता है। फोन में फ्रेम भी काफी पतली मिल जाती है, लेकिन फ्रेम प्लास्टिक की मिलेगी। फोन में बैक और फ्रंट कर्व्ड मिल जाता है और यहाँ पे फ्रेम भी कर्व्ड मिलती है और फ्रेम में जो कर्व्ड पार्ट है वो टू एम एम तक पतला मिलता है, यानी साइड से फोन देखे तो काफी पतला नजर आता है। वैसे फोन की जो एक्चुअल थिकनेस है वो 7.9 mm की है। फोन यहाँ पे ब्लू कलर में मिल जाता है। इसके अलावा black and gold colour options भी मिल जाते हैं। लाइट कंडीशन में बैक में डिफरेंट पैटर्न देखने को मिल जाती है जो काफी आई कैचिंग देखने को मिलती है। वैसे फोन का बैक भी प्लास्टिक का मिल जाता है। फोन का वेट करीब 178 ग्राम्स का है। फोन का ओवरऑल लुक काफी अट्रैक्टिव लगता है और लाइट वेट भी है, तो इन हैंड फील भी काफी अच्छी मिलेगी और ग्रिप भी अच्छी मिलती है और सिंगल हैंड से आसानी से फोन को होल्ड भी कर पाएंगे। फोन का फ्रंट देखें तो फ्लैगशिप फोन में जो स्क्रीन मिलती है वैसी यहाँ पे कर्व्ड स्क्रीन देखने को मिल जाती है। डिस्प्ले में साइड बेजल्स भी काफी पतली मिल जाती है और चीन भी काफी पतली है। इनफैक्ट ऑल फोर साइड्स आपको पतली देखने को मिलेगी। तो यहाँ पे स्क्रीन टू बॉडी रेशियो भी ज्यादा मिलेगा और व्यूइंग एक्सपीरियंस भी काफी ढांसू मिलेगा। सेल्फी के लिए सेंटर पंच होल मिल जाता है जो टाइनी मिलता है। फोन में 6.78 इंच की ह्यूज एमोलेड डिस्प्ले मिल जाती है। रिफ्रेश रेट 120 हर्ट्ज की मिलती है और पीक ब्राइटनेस लेवल 1300 निट्स तक मिल जाती है। ओवरऑल डिस्प्ले भी फ्लैगशिप ग्रेड मिलती है। और यहाँ पे आप साइड में देख ही सकते हैं कैमरा बम्प थोड़ा बाहर निकल के आ रहा है, लेकिन फ्लैगशिप फोन की तरह इतना बड़ा भी नहीं दिया है। और यहाँ पे आप फोन प्रोटेक्टिव केस लगा के देख भी सकते हैं और केस के साथ वेट देखे तो 200 ग्राम्स के अंदर ही मिलता है। Vivo Y78 Plus में कैमरा की बात करें तो rear facing dual camera setup मिल जाता है, जहां पे प्राइमरी 50 मेगापिक्सल का मेन कैमरा मिलता है और सेकेंडरी 2 मेगापिक्सल का डेप्थ कैमरा मिलता है। कैमरा में 10x digital zoom support मिल जाता है और फुल एच डी वीडियो 60 एफपीएस से रिकॉर्ड कर सकते हैं।
अब vivo Y78 plus में परफॉर्मेंस की बात करें, लेकिन उससे पहले वन प्लस ने अपना पहला टैबलेट वन प्लस पैड की प्राइस इंडिया में रिलीज कर दी है, जो ट्वेंटी को इंडिया में मिलने वाला है। और मैंने दोस्तों ऑलरेडी वन प्लस पैड का अनबॉक्सिंग और डिटेल रिव्यू वीडियो अपलोड कर दिया है, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, जरूर से देख लें। Vivo Y78 plus के परफॉर्मेंस की बात करें तो स्नैपड्रैगन 695 ऑक्टा कोर प्रोसेसर मिल जाता है, जो 5G प्रोसेसर, जो 6 नैनोमीटर फैब्रिकेशन प्रोसेस पे बना है, और ये entry level 5G processor, तो यहाँ पे टासू परफॉर्मेंस एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हैं। Vivo Y78 plus में बैटरी की बात करें तो 5000 mAh की यूज बैटरी मिल जाती है और जो एवरेज यूज पे एक से डेढ़ दिन चलेगी। Vivo Y78 plus की प्राइस की बात करें तो बेस वेरिएंट की प्राइस चाइना में 1599 चीनी युआन से स्टार्ट होती है, जो इंडियन रुपीस में कन्वर्ट करें तो करीब 19,000 तक होती है। कंक्लूजन पे आए तो फोन में डिस्प्ले सुपर्ब मिल जाती है, परफॉर्मेंस एवरेज मिलेगा, बैटरी अच्छी चलेगी। वैसे ये entry level 5G phone है तो ज़्यादा कुछ एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हैं। तो दोस्तों आप क्या सोचते हैं vivo Y78 plus के बारे में, कौन सा फीचर आपको अच्छा लगा और कौन सी प्राइस में इंडिया में आना चाहिए, मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। और दोस्तों लेटेस्ट फोन के लीक्स, लॉन्च डेट और टेक न्यूज सबसे पहले देखने के लिए मेरे ट्विटर हैंडल को फॉलो करना ना भूलें। और लेटेस्ट फोन और गैजेट्स के अनबॉक्सिंग सबसे पहले देखने के लिए मेरे इंस्टाग्राम हैंडल को फॉलो करना ना भूलें, क्योंकि सबसे पहले अनबॉक्सिंग वहीं पे देखने को मिलते हैं। तो दोस्तों मिलते हैं अगले लेटेस्ट टेक अपडेट के साथ, तब तक के लिए thanks for watching, have a great day, keep smiling.